और जिस तरीके से भगवाण इंद्र को घमंड हो गया था अपने शाशन पर उसी तरीके से मोदी जी नितिशकुमार जी को घमंड हो गया है अधिया डबल इंजन पताने कौन इंजन का काम कर रहा है एक इंजन अपराद में लगा है तो दूसरा इंजन भरस्ट चार में लगा हुआ है थाना ब्लोक चले जाओ बिदा कुछ दिये हुए चड़ावा चड़ाएवे काम नहीं होता है सही बात है कि नहीं है अभी बेला मे आभी चुलाओ है तो चुणाओ को देख लोग बुड़ रहा है बुज़ूर्ग हमारे अभी वावा का है बोले कि देख आप आब वी बॉले यह नाफुर्ग व्लई यह नालंदा व्ला है यह यह नाफुर्ग व्लाइग नालंदा वला अ यह मत्वत वहला हम इस चेकर लालू जी को कितना ड़ाया गया जेल भीजा गया केस किया मुकदमा किया हम पे भी किया जब मुछों नहीं था तब भी केस किया दढ़ाया गया धमकाया गया लेकिन जब लालू जी नहीं दढ़े तो लालू जी के लाइक वादर आ जाएगा अरे भास पास पास के डरता है जेल की धमकी भाईया हम भी में ना चले वाला हो हम लोग लगदे वाले लोग बेला में भी महौल बनाया जा रहा है सब आपसे के खरा कर दिये ले हैं आज आप लोगों की बीच आने का मौका मिला तो हम कहना चाहेंगे बड़ी अबादी यहां भुजूर्गों की भी है नौजवानों की भी आप सब लोगों ने लगतार आदर ने लालू जी को तेजश्वी को अपना प्यार दिया और शिर्वात दिया और आज लगतार बीच सालों से हम लोग जो है विपक्ष में हैं बीच बीच में 15 महिना 17 महिना हम लोग सरकार में आए लेकिन जो 17 महिने हम लोगों ने सरकार में रह करके जो काम किया वो आज तक जो है किसी भी राज की सरकार दे नहीं किया आपका सबसे बरा अगर कोई दुश्मन है तो वो बेरोजगारी सबसे बरा दुश्मन है आपका सबसे बड़ा अगर कोई दुश्मन है तो गरीबी सबसे बड़ा दुश्मन है आपका अगर कोई सबसे बड़ा दुश्मन है तो महंगाई है गरीबी बेरोजगारी महंगाई इन सबसे हम लोगों को मिल करके लगना है और जिस तरीके से भगवाण इंद्र को घमंड हो गया था अपने शाशन पर उसी तरीके से मोदी जी नितिश कुमार जी को घमंड हो गया है अब बैठेवे सरकार में जो लोग है उनके मुझ से बहुत से बेरोजगारी नहीं निकलता है गह से गरीबी नहीं निकलता है बहुत से महंगाई नहीं निकलता है बताइए आप लोग सब लोग बिजली बिल से तबाह है कि नहीं है प्रीपेड मीटर से तबाह है की नहीं है आप लोग बता जितना ही जमीन सर्वे हुआ आप लोग सब लोग परिशान हुए की नहीं हुए आप लोग भोट दिया थे अच्छे दिन के लिए की परिशान होने के लिए यहां डबल इंजन है पताने कौन इंजन क्या काम कर रहा है डेली अपराद बरता जा रहा है अत्या लूट बटकेती हो रहा है एक इंजन अपराद में लगा है तो दूसरा इंजन भरस्ट चार्प में लगा हुआ है और देली पूर्पूलिया ठाला ब्लॉग चले जाओ विदा कुछ दिये हुय चडावा चडाय काम नहीं होता है सही बात है की नहीं है कोई शुच आर-गोई-घ किसान का बात कोई अधिकारी नहीं सुनता है सब अधिकारी सब लोग जयो सरकार में बैठे सम मस्त मोला हो चुके हैं अजूटा हूं के यहां सराब बंदी है है हों डिलिवरी हो रहा है सब लोग मस्त है क्या क्या नहीं हो रहा हूं सब आप लोग जान दें कितना खेला हो रहा है लेकिन जेलवा जाएगा तो गरीब में जाएगा घूसवा देगा तो गरीब में घूस देगा अगरीबी अब बिरोजगारी हम मांगा ही सहेगा तो गरीब वे सहेगा इन सरकार में बैठेवे लोगों का घमर्ड हम लोगों को चूर चूर करना है आपने अपने भाई को तेजश्वी को 17 महीने हमको मौका मिला हम तो 20 में लेकिन चार पाफ शीड बैमानी कर लिया लोग हमको बनने नहीं दिया लेकिन फिर भी बाद में जब चाचा होने से पल्टे हैंने आए तो हम बने तो उपमुख मंतरी बने तब पांच लाख लोगों को सरकारी नौकली हम लोगों देने का काम किया तीन लाख नौकली प्र निकला अगैँ अगलें उसे लेकिन प्रहेट में अगमुखрим केकट लियां या लेकिन जब तशी बाहर हो जाता तो पेपर लिखेंगन कि तना मेहनत आप लोग करते हैं पढ़ाई लिखाई तयारी कोची कोची सब लोग करता है दे बनाता है पुलिश में इधर उधर एक पेपर बता दो जिसका पेपर लीख ना हुआ नितीजी कराज में और सजा किसको मिली सजा किसी को नहीं मिली जो बैमार लोग है उसको सजा नहीं उसको प्रमोसन मिलता रहा है यह सरकार है इसलिए देखे आप सब लोगों की बीच हम लोग आए और तेजश्वी वादा करता है कि एक बार हाथ मजबूट करोगे तो दो सो यंडिक प्री में बिज़ी हम लोग दे कितना यूनिट प्री में बिज़ी मिलेगा सभी किसान भाई का कर्ज माफ होगा कि नहीं होगा सब का कर्ज माफ किया जाएगा दस लाक नहीं जितना बाली हो सकेगा कम से कम दस लाक तो हो गई होगा उससे बेसी हम लोग कराने का काम करेंगे सरकारी नौकिल दिलाने का काम यह सब काम होने वाला अभी हम लोग आ रहे थी एक बुजर्ग हम को मिले राश्ते में बोले बाबू अभी बेला में भी चुनाओ है तो चुनाओ को देखके लोग बोल रहा है बुजुर्ग हमारे अभी वावा का है बोले के देखा बाबू एगो नाकपुर वाला एगो नालंदा वाला एगो नाकपूर वाला एगो नालंदा वाला हमनी के आपस में लड़ावोता हम तो इतना कहेंगे अगर आपको सत्ता में आना है अगर गरीब का राज पाठ बनाना है तो सब पिछड़ा दलित के एक होवे के जरुवत है आपस में लड़िएगा आपस में बटोगे तो फिर आप विपक्षे में बैठे रहिएगा लेकिन आप लोगों को न्याय चाहिए और न्याय तभी मिलेगा जब आपकी अपनी सरकार बनेगी गरीबों की सरकार बनेगी तभी जाकर कि आप लोगों के साथ न्याय होगा अभी बात बार बार अपने लोगों को समझाते रहें अभी वक्त है सत्ता में आने का अपने लोगों को न्याय दिलाने का अगर अभी एक जुट नहीं हो येगा तो ये मौका जो है छूट जाएगा इसलिए जितने पिछड़े भाई है जितने हमारे दलिद भाई अप्शक्यक भाई सब लोग गोल्द बंद हो ये एक जुट हो ये बड़ी बड़ी साजी से चलेंगी लालू जी को कितना डराया गया जेल भेजा गया केस किया मुकदमा किया हम पे भी किया जब मुचों नहीं था तब भी केस किया गणाया गया धमकाया गया लेकिन जब लालू जी नहीं दढ़े तो लालू जी को लाई को आजाएगा अरफ भास पास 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 के डरता है अरे हमारे भगवान श्रीक्रिष्न का यह जरम जैल में हुआता तो जैल की धंकी भाईया हम नीग में ना चल कमले वाला हौ हूख कि अभलो लड़ने वाले लोग है कि अरट चलीए लगने लूरच में हाज यहार के हिद्थ उर्विकास के लिए आप लोगोत के तरंतने वाण जोग है हम लोह समाजवादी लग है समाजिक्र ऑ 그게 रांद में हम लोग विश्वास रखने लोग है भाई अभी चार जगाव बिहार में उप चुनावा बेला में भी महाल बनाया जारा है सब आपसे के खरा कर दिये ले हैं तो उसलिए आप सब लोगों को बताना चाहेंगे वेक्ति विशेश बड़ा नहीं होता कोई तेज़स्वी बड़ा नहीं है लेकिन जो तेज़स्वी जिस पार्टी में है जो आपकी पार्टी राष्टी जनता दल है वही माई बाफ है सबसे बड़ा पार्टी होता है कोई रेक्ति नहीं होता है party को देखके भोट देने का काम किजिए party के विचार धारा को देखते वे भोट देने का काम किजिए सब लोगों को चुञव लगना है लेकिन शिटुवा एकने होता है लेकिन सब का अच्छा समय आईगा एक बार अगर आप तेजस्वी के हाथ में राध़ पाथ दोगे एक बार हमारा सरकार बनेगा तो कोई ऐसा नहीं होगा जिसकी तरक्की नहीं होगी नहीं होगी उसलिए हम लोग काम करेंगे हर हात काम मिले हर हात रोज्गार मिले लगे इसलिए लगे काम करेंगा अलंघाव लग जाएगा तो بियां तो सब ला काम होगा लाइका हो लाइकी हो सबका नौकरी लगेगा और यही नहीं अपनी बेहनों के लिए गरी परिवार की जो बेहने होंगी उनको रक्षा बंधन के अफसर पे एक लाक रुपया एक साल में हम देने का काम करेंगे अब जितनी गरी परिवार की बहने होंगी उन सब को रक्षा बंधन के दिन उनके सीधे खाता में टका टक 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 एक लाक रुपया हो जाएगा साल में इसको हम लोग केकि लालु जी ने समाजिक नयाय की लड़ाई लड़ी अब समाजिक नयाय के साथ-साथ आर्थिक न्याय की लड़ाई है आप लोगों को हांतिक न्याय बिदलाना है इसकी लड़ाई हम सब लोग मिल करके लड़ेंगे तो भाई आप लोगों का साथ मिलेगा की नहीं मिलेगा अर्शिवाद मिलेगा दोनों हाथ उठा करके सर्द में बोलिए आप सी बात गिलेगा ना कमालपुर की जलता कमालपुर की जलता पेकारी की जलता तब भाई जितना लोग जिसके दिश्चेदार बेला में होंगे इमाम गंज में होगे सब लोग बोजिजेगा चुप चाप लंटेल चाप चुप चाप चुप चाप भगवाल श्री कृष्ण की भगवाल श्री कृष्ण की आप सब लोगों का बहुत बहुत बढ़ेवाद और बिहार राज दल पक्ति ग्राम रक्षा दल महासंग है सब लोग आँ है आप लोगों का मिला है विधान समा 25 से चालू होगा तो इस मुद्धे को ठाने का काम करेंगे बहुत बहुत धन्वार जैहें जै बिहार